हेलो एवरीवन, ये है कहानी दो दर्दनाक रहस्यमयी हादसों की, titanic और titan की। इस वीडियो में हम समझेंगे क्या हुआ, कहाँ हुआ, कब हुआ, कैसे हुआ और क्यों हुआ। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपना ये episode journey of Titan to Titanic. तो हुआ यूं, 10 अप्रैल 1912 को titanic ship इंग्लैंड के पोर्ट साउथैम्पटन से रवाना हुआ न्यूयॉर्क के लिए। अभी कुछ पाँच ही दिन हुए थे, करीब 1300 माइल्स दूर अपनी डेस्टिनेशन से titanic एक आइसबर्ग से टकराया 15 अप्रैल 1912 को। और वो इम्पैक्ट इतना तगड़ा था कि वो शिप जो कभी ना डूबने के वादे किए गए थे वो वो इम्पैक्ट झेल नहीं पाया और समुद्र की गहराइयों में चला गया। अब सवाल ये उठता है कि किस गहराइयों में, लोकेशन तो हमें पता चल गई किस जगह डूबा, कब डूबा, कितनी गहराइयों में डूबा। जी हाँ, जहाँ पे आज की डेट में titanic का मलबा है उसकी गहराई है 12,500 फीट। ये वो गहराई है जो कि Mount Everest, Mount Fuji, Empire State Building, Eiffel Tower, Statue of Liberty, इन सबसे कई काफ़ी ज़्यादा बड़ी है। ये है वो मलबा जिसको देखने के लिए titan पे सवार पांच दुनिया के मशहूर अरबपति इसकी लोकेशन पे गए थे 12,500 फीट नीचे। इस इमेज में आप देख सकते हैं ये शिप का स्ट्रक्चर है, यहाँ पे उसकी चिमनियाँ हैं, ये दो, ये उसका ब्रिज है। ब्रिज होता है जहाँ से शिप के क्रू अपने सामने का व्यू देखते हैं, कोई भी खतरा यहाँ से वो देख सकते हैं। इस पोस्ट पे वो बैठे होते हैं, जब दूरबीन से आपने मूवी में देखा होगा, वॉचमैन यहाँ से देखता है आगे कोई ऑब्स्ट्रक्शन तो नहीं है। और ये वो एरिया था जहाँ पे वो इसके ऑफिसर्स रहते थे, और ये रेडियो रूम जहाँ से वो सारे कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करते थे एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट के लिए। तो ये है वो जगह, वो इमेज जिसको रियल में देखने के लिए वो पांच अरबपति titan में सवार होके गए थे। तो ये थी तो कहानी titan की। तो आइए स्टार्ट करते हैं कहानी titan की। ये है मिस्टर स्टॉकटन रश, जो कि थे CEO and founder of OceanGate. तो हम इसकी स्टार्टिंग करते हैं एक छोटे से वीडियो क्लिप से।
18 जून 2023 सुबह 8 बजे।
कनाडा से करीब 600 किलोमीटर ईस्ट में titan submarine ने अपने पाँच पैसेंजर्स के साथ 13,000 फीट मतलब मान लो ऑलमोस्ट पाँच बुर्ज खलीफाओं जितना डीप अंडर वाटर एक्सप्लोरेशन के लिए अपना सफर शुरू किया। बट अनफॉर्चुनेटली सफर के कुछ वन आवर 45 मिनट्स बाद ही सबमरीन का सतह से कम्युनिकेशन टूट गया और वो पानी में कहीं पर गुम हो गई।
जैसा कि आपने इस वीडियो क्लिप में देखा titan के साथ क्या हुआ, तो वो थे कुछ इवेंट्स जो उसके साथ हुए। लेकिन सवाल ये उठता है उसके साथ ऐसा क्यों हुआ, क्या कारण था कि वो इस डाइव को पूरा नहीं कर पाया? वो जो पाँच अरबपति समुद्र की गहराइयों में titan का मलबा देखने गए थे वो वापस क्यों नहीं आए? तो इस पर गौर करते हैं हम कुछ इसके की फैक्टर्स पे। पहला सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है उसका failure of signal communications. Means beach dive में उसका संपर्क उसकी मदरशिप से टूट गया, तो इसका कारण हो सकता है कि उसके कॉम्स में कोई प्रॉब्लम आई हो। दूसरा है लॉस ऑफ पोजिशनिंग सिस्टम, उसके मदरशिप उसको ट्रैक नहीं कर पा रहा था, ठीक है, तो उसका जीपीएस सिस्टम खराब हुआ हो, या फिर कोई इंजन फेलियर जिसकी वजह से वो प्रॉपरली नेविगेट ना कर पा रहा हो और कहीं फंस गया हो। और चौथा और सबसे इंपॉर्टेंट हाइड्रोस्टैटिक कोलैप्स, जिसको हम जानते हैं इम्प्लोजन के नाम से भी, ये होता है बिकॉज ऑफ हाई प्रेशर। तो क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है उसका हाइड्रोस्टैटिक कोलैप्स, तो इसको समझने के लिए और बाकी पॉसिबिलिटीज़ को एक्सप्लोर करने के लिए हमें किसी भी सबमरीन के डिज़ाइन एंड कंस्ट्रक्शन और उसके की कंपोनेंट्स को समझना बहुत ज़रूरी है। तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है उसका डिज़ाइन ऑफ द शिप, दूसरा हॉल एंड मशीनरी, तीसरा उसका कम्युनिकेशन सिस्टम, चौथा उसका प्रोपल्शन सिस्टम, पांचवा बहुत आखिरी सर्विस सिस्टम। सर्विस सिस्टम इसलिए होता है क्योंकि वो जब जिस डेप्थ पे वो जाता है उस डेप्थ पे वहाँ पे विजिबिलिटी नहीं होती, आपको कुछ दिखता नहीं है, तो वहाँ पे आप सोनार का और साइड स्कैन सोनार्स वगैरह का स्पेशल इक्विपमेंट का यूज़ करते हैं ये देखने के लिए कि नीचे क्या है, आपके सामने क्या है। इन पाँचों की मदद से ही एक शिप सेफली, शिप या कोई सबमरीन सेफली एक जगह से दूसरी जगह जा सकती है और वापस आ सकती है। इनमें से कोई एक भी फेलियर हुआ तो वो शिप के साथ में कोई भी इंसिडेंट हो सकता है जो हुआ इस titan के साथ में या titanic के साथ में। titanic का मेन कारण था उसका हॉल एंड मशीनरी में वो इम्पैक्ट आइसबर्ग का। सबमरीन के केस में हम लोग एक्सप्लोर करेंगे titan के साथ क्या हुआ। तो ये है एक टिपिकल सबमरीन के की कंपोनेंट्स, जहां आप देख सकते हैं ये होते हैं उसके कम्युनिकेशन सिस्टम। यहाँ आप देख सकते हैं शिप पे उसका एंटीना होते हैं और ये कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करते हैं अपने मदरशिप से, इन कम्युनिकेशन सिस्टम की मदद से। नीचे होता है इसके सर्वे इक्विपमेंट्स, ये यूज़ होते हैं इसकी पोजिशनिंग स्टैब्लिश करने के लिए। नीचे सीबेड पे क्या है, वो सीबेड से कितने दूर पे हैं और कोई ऑब्स्ट्रक्शन है उनके रास्ते में या नहीं है, तो इनके लिए उनकी वेलोसिटी क्या है, उनकी डेप्थ क्या है, ये सब वो जानते हैं इन इक्विपमेंट्स की मदद से। Depth sounder, side scan sonar, जो आपने इमेज देखी एक titanic की, वो ली गई थी साइड स्कैन सोनार के हेल्प से ही। और किसी भी सबमरीन को नेविगेट करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह पे सबसे इंपॉर्टेंट होता है उसके थ्रस्टर, जो होता है उसका प्रोपल्शन सिस्टम, जिसकी हेल्प से ये एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, और स्टेबलाइजर्स उसको बैलेंस करते हैं। ये शिप्स डिज़ाइन होती हैं फॉर हाइड्रो हाइड्रोडायनेमिक फ्रिक्शन को कम करने के लिए। इनमें एक इंपॉर्टेंट फैक्टर लाइट इसका लाइटिंग सिस्टम भी होता है, क्योंकि वो जिस अंधेरे में जाती हैं, डाइव करती हैं, वहाँ पे लाइट नहीं होती, इसलिए वहाँ पे लाइट का होना बहुत ज़रूरी है। तो हम आगे बढ़ते हैं। ऐसी कौन सी चीज़ थी जो titan में, titan को वीक करती थी इन सबमरीन्स के मुकाबले? तो ये था हमारा oceangate का titanic का व्यू, जहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रंट में एक व्यू पोर्ट था, पोर्ट होल विंडो जिसे कहते हैं। ये उसका हॉल था, चैम्बर, जहाँ पे पैसेंजर रहते थे। ये उसकी tail cone and landing frame. तो ये आप देख सकते हैं कि सबमरीन के रिलेटिव ये बहुत छोटा सा साइज में, बहुत हल्का था। इसमें इक्विपमेंट्स भी सबमरीन के मुकाबले बहुत कम थे, क्योंकि ये सिर्फ एक्सप्लोरेशन पर्पज से एडवेंचर ट्रिप्स के लिए यूज़ होता था, तो इसमें बहुत कम इक्विपमेंट्स यूज़ हुए थे और ये बहुत ही लाइट वेट था। हुआ क्या, अभी एक सबमरीन नॉर्मली वो इक्विप्ड होती है उन सिस्टम से कि वो ऑटोमेटिकली समुद्र में जा लोअर हो पाए और ऊपर आ पाए, ठीक है। बट ये सबमरीन आप देखेंगे, ये सबमरीन नहीं कहते इसको, इसको कहते हैं सब सबमर्सिबल। सबमर्सिबल क्यों कहते हैं? क्योंकि सेल्फ डिप्लॉय नहीं हो सकती, ये सेल्फ डिप्लॉय नहीं हो सकती। इसको डिप्लॉय करने के लिए एक फॉन्टून का यूज़ किया जाता है, जो कि आप नीचे देख सकते हैं। ये फॉन्टून होता है along with these ballast tanks. ये बलास्ट टैंक्स होते हैं इसकी bouyancy को मेंटेन करने के लिए। जब इसको नीचे जाना होता है तो इसको, इसमें वेट ऐड किया जाता है। अब वो वेट वाटर से भी ऐड कर सकते हैं या कोई भी हैवी फ्लूइड डाल के इसको, इसका वेट बढ़ाया जा सकता है और ये नीचे जाता है। और फिर जब इसको ऊपर आना होता है इसके डिप्लॉयमेंट के बाद से इसको टिल्ट करते हैं जब ये नीचे जाता है और ये यहाँ से डिप्लॉय हो जाता है, लॉन्च हो जाता है। ये जब लॉन्च हो जाता है उसके बाद में जब इसको वापस आना होता है तो ये टैंक्स वापस से एम्प्टी कर दिए जाते हैं और लाइट वेट होने की वजह से ये बॉयंसी की वजह से ये वापस पड़ जाता है। ये है इसका लॉन्चिंग एंड रिकवरी प्रोसीजर। अब थोड़ा सा साइंस भी देख लेते हैं इसमें कि ऐसा होता कैसे है, कि कैसे ही कोई ऑब्जेक्ट नीचे जाता है पानी में और ऊपर आता है। इसको समझने के लिए आपको समझना होगा Archimedes प्रिंसिपल। ये बहुत सिंपल है, ये तो एक साइंटिस्ट थे जिनके नाम पे ये प्रिंसिपल रख दिया गया, बट आप नॉर्मली हमेशा जानते हैं कि क्या होता है। कोई भी वेट हवा में अगर पाँच के जी है और उसको आप पानी में डाल दीजिए तो उसका वेट कम होता है। कितना कम होता है? यहाँ पे रीडिंग आई है थ्री के जी, राइट। ये दो के जी कम हो गए। ये दो के जी क्या है? ये दो के जी है बॉयंट फोर्स। अब ये बॉयंट फोर्स क्या होता है, कहाँ से आता है, इसको समझने के लिए हम थोड़ा सिंपल रखते हैं, तो बहुत ज़्यादा फॉर्मूले में नहीं जाते हैं, इसको समझते हैं जस्ट इस सिंपल से एक डायग्राम से। कोई भी ऑब्जेक्ट होता है उसका एक वेट होता है, ये है उसका वेट जो कि होता है उसके मास टाइम्स उसकी ग्रेविटी, ठीक है। ये उसका वेट होता है जो कि डाउनवर्ड एक्ट होता है। अब जब ये बॉडी पानी में जाती है किसी भी फ्लूइड में, तो ये जो दूसरा मीडियम होता है पानी, फॉर एग्जांपल हम यहाँ लेते हैं, ये उसको रेजिस्ट करता है ऊपर आने से, उसको रेजिस्ट करता है नीचे जाने से, और इसके लिए ये एक अपवर्ड फोर्स लगाता है। वो फोर्स कितना होता है इसको समझने के लिए सिंपल यूँ समझ लेते हैं कि जो भी ऑब्जेक्ट जितना सबमर्ज होता है उसके वॉल्यूम के इक्विवेलेंट जो वॉल्यूम पानी का डिस्प्लेस होता है, क्योंकि वाटर इज इनकम्प्रेसिबल, वो कंप्रेस नहीं हो सकता, वो डिस्प्लेस ही होगा। तो वो जितना पानी डिस्प्लेस होता है वो उसका जो वेट होता है वही इसका बॉयंट फोर्स होता है, जिसको इस फॉर्मूले से हम, आप साइंस पढ़े होंगे तो आप इस फॉर्मूले से बहुत ईजिली समझ सकते हैं। कुछ साइंस के स्टूडेंट्स के लिए मैं इसको और एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये होता है प्रेशर हेड, तो इसके टॉप पे जो प्रेशर है और इसके बॉटम पे जो प्रेशर है, ठीक है, उसके प्रेशर और इस सरफेस एरिया पे जो प्रेशर एक्ट होता है, राइट, तो उस प्रेशर से जो फोर्स जनरेट होती है यहाँ पे बॉटम पे एंड टॉप पे, उसका डिफरेंस ही होता है बॉयंट फोर्स, ठीक है। तो इसको हम बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं समझते, हम आगे बढ़ते हैं। इतना हमें समझ में आ गया है कि वो जो सबमर्सिबल titan थी उसको लोअर कैसे किया गया और उसको रिकवर कैसे किया जाता है, just using the facts of buoyancy, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। जब भी कोई भी ऑब्जेक्ट नीचे जाता है, राइट, तो उसके साथ में उसकी सराउंडिंग में क्या क्या चेंजेस होते हैं, लाइक टेम्परेचर, प्रेशर, ठीक है, कितना चेंज होगा, कितनी डेप्थ पे क्या क्या चेंज होगा, वो देखने के लिए हम ऐसे देख सकते हैं कि हर एक दस मीटर पे एक बार प्रेशर बढ़ता है। किस डेप्थ पे था? फोर थाउजेंड मीटर्स पे। वहाँ प्रेशर क्या था? फोर्टी थाउजेंड किलो पास्कल, जो कि इक्विवेलेंट होता है फोर हंड्रेड बार्स एटमॉस्फेरिक प्रेशर के फोर हंड्रेड टाइम्स प्रेशर वहाँ पे था। तो हुआ यूँ, जब ये सबमर्सिबल titan यहाँ से इस वेसल से मदरशिप से लॉन्च हुई, जब वो 800 मीटर पे पहुँची होगी तो उसका वो प्रेशर होगा सराउंडिंग प्रेशर करीब 80, ठीक है, जो कि इक्विवेलेंट होता है 1200 पीएसआई के। आप सोच सकते हैं आपके टायर में जो हवा होती है वो सिर्फ 30 से 34 पाउंड पीएसआई होती है, राइट। तो ये प्रेशर कितना हैवी प्रेशर होगा आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। अब जब ये उस प्रेशर पे गया होगा और उसके राइट, तो वहाँ पे इस डेप्थ पे जो कि 12,500 फीट था, 400 बार प्रेशर। तो ये कुछ पास्ट में इसने titan ने कुछ डाइव्स की थी, ठीक है। इस तरह वो आते थे, इस titan के titanic के मलबे को देखते थे, यहाँ पे पैसेंजर्स बैठे रहते थे, राइट। तो ये होता था इनका adventure trip, ठीक है, जिसके बिहाफ पे वो बहुत सारे पैसे देते थे, फेम के लिए करते थे, रिस्क इन्वॉल्व था, बट वो कैलकुलेटेड रिस्क एज्यूम करते थे। इस डाइव में क्या हुआ, क्यों ये वापस नहीं जा पाया? आज 10 दिन बाद इस इंसिडेंट के हमें पता है कि इसमें क्या हुआ। इसमें हुआ एक इम्प्लोजन। हमें मिले हैं इसके कुछ डेब्रीज जो कि थे आपके 1600 feet away from the Titanic के मलबे के, ठीक है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं उस nice looking Titan submersible vessel का क्या हाल हुआ है आफ्टर the implosion. इसका कारण है वही सराउंडिंग का प्रेशर, हाई प्रेशर। अब सवाल ये उठता है ये इम्प्लोजन हुआ क्यों? तो आइए जानते हैं ये इम्प्लोजन क्यों हुआ। किसी भी इम्प्लोजन की इम्प्लोजन को पहले हम समझते हैं इम्प्लोजन क्या होता है, ठीक है। वो एक तरीके से इसका दूसरा टर्म है हाइड्रोस्टैटिक हाइड्रोस्टैटिक कोलैप्स होना, इसको इम्प्लोजन भी कहते हैं। ये होता क्या है, ये है आपका एक्सप्लोजन और ये है आपका इम्प्लोजन, राइट। दोनों में अंतर क्या है? एक्सप्लोजन आप एग्जांपल के तौर पे समझ सकते हैं, कोई भी बॉम्ब का फटना, टायर का ब्लस्ट होना, तो उसमें क्या होता है, कोई भी चीज़ अंदर प्रेशर होता है, बाहर बाहर आती है, बॉम्ब एक्सप्लोड होते हैं, टायर ब्लस्ट होते हैं, राइट, वो बाहर की तरफ आते हैं। इम्प्लोजन में क्या होता है, इसका प्रेशर ग्रेडियंट अपोजिट होता है, जस्ट एक्सप्लोजन का अपोजिट इम्प्लोजन है, ठीक है। इसमें क्या होता है, बाहर प्रेशर ज़्यादा होता है, अंदर प्रेशर कम होता है, राइट। उस प्रेशर ग्रेडियंट की वजह से जो कि इसके अपोजिट होता है एक्सप्लोजन के, इसमें इम्प्लोजन होता है, मीन्स प्रेशर अंदर रश करता है और वो कोलैप्स हो जाता है सिस्टम। यही हुआ इस titan के साथ। अब सवाल ये उठता है ऐसा क्यों हुआ? क्या इसका डिज़ाइन में ये कंसिडर किया गया था वहाँ का प्रेशर, उसका मटेरियल जो यूज़ किया गया था, उसका जो शेप था वो फैक्टर ऑफ सेफ्टी कंसिडर किए थे उसमें कि नहीं किए थे? अब इसको समझने के लिए हमें समझना होगा construction of a submarine vessel. ये एक है कन्वेक्शनल सबमरीन का डिज़ाइन, उसका कंस्ट्रक्शन की फोटो जिसमें आप देख सकते हैं इसमें तीन लेयर्स होते हैं इसके हॉल के, एक इनर, आउटर एंड बीच में एक स्पेस। ये इसलिए रखा जाता है कि जिस तरह के प्रेशर में ये जाती है उसको सस्टेन कर पाए। अगर आप एक थिन फिल्म की स्टील की आप उसका हॉल बना देंगे तो वो उस प्रेशर में कोलैप्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो होता है नॉर्मल कन्वेंशनल तरीका। हुआ क्या titan के केस में, titan ने किया कुछ इनोवेशंस। उन्होंने किया यूज कार्बन फाइबर का। कार्बन फाइबर वैसे तो बहुत अच्छा मटेरियल माना जाता है, ठीक है। क्यों क्यों अच्छा माना जाता है? क्योंकि वो लाइट वेट, स्ट्रेंथ रेशियो उसका बहुत अच्छा है। ये क्या होता है light weight strength ratio? Means वो हल्का होने के बावजूद स्ट्रांग है। आप यहाँ फैक्ट्स में देख सकते हैं, carbon fibre density 1.5, alloy steel density 7.8, strength 1200, carbon fibre 2500। Means ये लाइट वेट होने के बावजूद इसकी capacity seven times almost six, sorry not seven but six times almost lighter than alloy steel and two times stronger. So ये तो मटेरियल अच्छा है, फिर गलत क्या हुआ उसमें? इसके साथ में टेंसाइल स्ट्रेंथ अच्छी होने के बावजूद इसमें एक फैक्टर ये भी है, इलास्टिसिटी। आप ये देखेंगे इसकी स्ट्रेंथ तो बढ़ती है बट उसकी इलास्टिसिटी जो है कार्बन फाइबर की कम होती है एलॉय स्टील के मुकाबले। तो ये एक फैक्टर हो सकता है कि वो कम इलास्टिक था। तो इलास्टिक होना एक तरीके से खराब क्यों माना जाता है? क्योंकि जो चीज़ इलास्टिक होती है जल्दी नहीं टूटती, उसको टूटने में थोड़ा टाइम लगता है, वो पहले डिफॉर्म होती है स्लोली स्लोली। बट जो चीज़ इलास्टिक नहीं होती है, जो प्लास्टिक होती है, ब्रिटल होती है, वो बहुत तेज़ी से टूटती है। फॉर एग्जाम्पल इसका ग्लास, राइट। तो ये रीज़न है जिसके पीछे लोग काफ़ी ज़्यादा बात कर रहे हैं कि ये जो मटेरियल यूज़ हुआ था ये उतना सस्टेनेबल नहीं था। तो सवाल ये उठता है पास्ट में कैसे इसने डाइव की, पास्ट में क्यों नहीं वो कोलैप्स हुआ? तो इस तरह के बहुत सारे सवाल उठते हैं। तो आइए हम कुछ गौर करते हैं उसके दूसरे एस्पेक्ट्स पे। एक चीज़ होती है फैक्टर ऑफ सेफ्टी, और कोई भी वेसल, शिप या कोई जिसमें भी पैसेंजर कोई भी जाता है उसकी उससे पहले टेस्टिंग होती है। किसी भी डाइव से पहले उसकी टेस्टिंग होती है, उसको कुछ टेस्ट क्राइटेरियाज फुलफिल करने होते हैं, जिसमें से एक होता है उसका design factor, test dive, physical dive without any human. तो oceangate ने क्लेम किया था कि उन्होंने टेस्ट डाइव की है 4000 मीटर टेस्ट डेप्थ के लिए, ठीक है। ये उनके वेबसाइट पे थी, बट आफ्टर दिस इंसिडेंट ये वेबसाइट डिलीट कर दी गई, it's no more available on the web. तो अभी इसका कोई भी एक्सेस नहीं है। तो ये फैक्टर बहुत ज़रूरी है चेक करने के लिए कि इसका सेफ्टी फैक्टर क्या था। फैक्टर ऑफ सेफ्टी एक टर्म होता है किसी भी चीज़ का जब आप डिज़ाइन करते हैं तो उसका जो भी ऑपरेटिंग क्राइटेरिया होता है उसका 1.5 टाइम्स एटलीस्ट हम कंसिडर करते हैं जब उसका टेस्ट करते हैं। अगर आपको 400 बार पे इस वेसल को लेके जाना है तो उसको टेस्ट होना चाहिए सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड बार पे, ताकि कुछ अगर वेरिएबल्स डायनेमिक्स, एडिशनल डायनेमिक्स उसमें आ जाते हैं तो ये फेल नहीं हो। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कि इसमें कंसिडर होना चाहिए।
ये रीज़न क्यों है इंपॉर्टेंट वो हम समझेंगे आगे नेक्स्ट स्लाइड में। तो इसको कंक्लूड करते हैं कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन के साथ में जो हमें मीडिया से मिली है। Number one, as per the media sources there are victims and witnesses जिन्होंने बोला there were signal problems in the past dives. ठीक है, तो सिग्नल ब्रेक होते थे, कम्युनिकेशन फिर वो थोड़ी देर बाद स्टैब्लिश हो जाते थे, मींस उनका कम्युनिकेशन सिस्टम वीक था, उसमें ये प्रॉब्लम्स होती थी। दूसरा, कुछ विटनेसेस ने कहा है कि उसमें क्रैकिंग की साउंड उन्होंने सुनी थी, जब वो डीपर वाटर में जाता था तो कुछ क्रैकिंग की साउंड भी होती थी, बट कुछ अनफॉर्चुनेट नहीं हुआ, तो लोगों ने इसको शायद इग्नोर कर दिया, इग्नोरिंग पास्ट वार्निंग्स। अगर वो इन कंप्लेंट्स को, वार्निंग्स को इग्नोर नहीं करते और इस डाइव से पहले उसकी प्रॉपर टेस्टिंग एंड रिफर्बिशमेंट जो भी रिक्वायर्ड था वो करते, तो शायद ये इंसिडेंट ना होता। कुछ लोग अभी भी कह रहे हैं कि उसका जो न्यू मटेरियल उन्होंने यूज़ किया था कार्बन फाइबर, उसकी वजह से वो कभी भी यूज़ नहीं हुई इस टाइप के एक्सपीडिशंस के लिए, इस टाइप के पर्पज़ के लिए। और एक ख़ास बात, ये वेसल titan सर्टिफाइड नहीं था किसी भी रेगुलेटरी अथॉरिटी से for diving to this depth. तो सवाल ये होता है कैसे इन्होंने डाइव की, वो इसलिए क्योंकि वो इंटरनेशनल वाटर्स के किसी भी कंट्री के इंटरनेशनल वाटर से दूर था, वहाँ पे किसी भी कंट्री की रेगुलर रेगुलेटरी ऑब्लिगेशंस नहीं थी oceangate के लिए, तो वो कोई भी कंट्री इसको इस चीज़ को करने से रोक नहीं सकती थी बिना वैलिड रीज़न। तो ये था हमारा ये एपिसोड। नेक्स्ट एपिसोड में हम लेके आएंगे आपके लिए एक डिफरेंट टॉपिक जो है डिजास्टर्स ऑफ 2021, जिनमें से एक था द डेडलीस्ट साइक्लोन तौकते। चलिए इस एपिसोड को यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट एपिसोड में। बाय।